हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद। बहुत सारे बच्चों का कमेंट्स जो आ रहा था उसमें पार्लियामेंट को लेकर के, और अभी जो देखे होंगे बिहार की क्या स्थिति है, यानी कि जो महागठबंधन की जो सरकार बना, नीतीश कुमार जो है बीजेपी के साथ अलायंस था, यानी कि एनडीए की सरकार थी। तो अभी हाल ही में जो है जाकर के उसका विघटन हो गया है, यानी कि विधानसभा का। तो बहुत सारे बच्चों को जो है लोकसभा के बारे में, राज्यसभा के बारे में, और आपको जो छः स्टेट में जो आपको है, यानी कि विधानसभा और विधान परिषद, दोनों में इतने अच्छे अच्छे आपको कंटेंट बता रहे हैं। थोड़ा सा उसको शुरू से लेकर आप अंत तक देखिए। जैसे एग्जाम्पल आपको दे रहे हैं, आपको बता रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि राष्ट्रपति द्वारा जो है राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, तो संविधान के कितना अनुच्छेद में है, पहला पॉइंट हो गया। लोकसभा में दो सदस्यों को, यानी कि एंग्लो इंडियन का नाम सुने होंगे, जो संवैधानिक मसला है, तो उस कितना अनुच्छेद में जाकर के राष्ट्रपति को पावर है कि दो एंग्लो इंडियन को जाकर के वो नॉमिनेट कर सकते हैं। दूसरा चीज है प्रोटेम स्पीकर। जैसे प्रोटेम स्पीकर का काम क्या है कि जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो जीत करके जाते हैं या विधानमंडल में चले जाएंगे, तो वहां पर क्या होगा कि आपको जो भी एमएलए जो जीत करके जाते हैं, तो वहां पर राज्यसभा सॉरी राज्यपाल के द्वारा जो है कितना अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कर सकता है, जिससे एमएलए को जाकर के उसका शपथ दिला सकता है। ठीक है दोस्तों, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे डिफरेंस डिफरेंस सवाल आपके मन में उठते हैं, तो आज उन्हीं को लेकर के हम थोड़ा सा आपको चर्चा कर रहे हैं एकदम बिल्कुल जो है बहुत आसानी से, और आपको समझाने की हम कोशिश करेंगे। ये सपोज सपोज that देखिए इधर आपका मान लीजिए कि पार्लियामेंट हो गया, और इधर देखिए कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा खाली डिफरेंस आपको समझना है, दिखाई देता होगा, मुझे पूर्ण विश्वास है। ये देखिए आपका पार्लियामेंट है, मान लीजिए कि पार्लियामेंट है, संविधान का अनुच्छेद कितना में है, 79 में। ओके, ये इसके अंग जो होते हैं आपके तीन अंग होते हैं। कहने का मतलब है ये उच्च सदन है, इसको बोलते हैं राज्यसभा। ये आपका निम्न सदन है, इसको हम लोग बोलते हैं लोकसभा। ठीक है, अगर ये 79 है आर्टिकल है, जैसे आर्टिकल आपको बता रहे हैं, यानी कि अनुच्छेद आपको बता रहे हैं, तो जब 79 में है तो ये ध्यान रखिएगा कि 79 के बाद क्या होता है, 80 होता है। कितना सुंदर है ना, कितना 79 के बाद कितना हुआ, 80 हुआ। और ये क्या है कि लोअर हाउस है, है ना, ये अपर हाउस हो गया और ये लोअर हाउस हो गया, यानी कि 80 में है तो आर्टिकल कितना में होगा, ये आर्टिकल आपका 81 में हो गया। देखिए कितना सुंदर और सटीक तरीके से आपको याद करने का तरीका हम बता रहे हैं, जो आपको एकदम बिल्कुल जो है कभी नहीं भूलेगा। उसी तरीके से देखिए इसको बोलते हैं हम लोग विधानमंडल, इसको क्या बोलते हैं, विधानमंडल जो किसी भी स्टेट में, सारे स्टेट में नहीं है, ये विधानमंडल की व्यवस्था जो है सिर्फ और सिर्फ जो है भारत के छह ही राज्यों में है। तो सारा उसका इतिहास भूगोल सब आपको हम बता देते हैं, थोड़ा सा बस आप बने रहिएगा तो आपको और भी बारीकी पूर्वक आपको समझ में आ जाएगा। जैसे विधानमंडल है तो आपका अपर हाउस हो गया, इसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, विधान परिषद, विधान परिषद है ना, और इसको बोलते हैं हम लोग विधानसभा। क्या बोलते हैं बाबू, विधानसभा। ओके, बहुत सुंदर आपको तरीका बता रहे हैं। तो विधानमंडल का अगर संविधान में जो है कितना अनुच्छेद में होगा तो नोट कर लिएगा 168, सॉरी उल्टा लिखा गया, कितना है 168 में प्रावधान किया गया है, यानी कि ये हो जाएगा 168। अगर ये 168 होगा तो विधान परिषद का वर्णन जो है संविधान के कितना अनुच्छेद में हो जाएगा, तो वहां पर कलर थोड़ा चेंज कर देते हैं, तो लिख लीजिएगा अड़सठ, एक सौ अड़सठ के बाद क्या होता है एक सौ उनहत्तर होता है, और एक सौ उनहत्तर के बाद क्या होता है 170 होता है। ये आर्टिकल है बाबू, ध्यान रखिएगा, ये जितने भी आपको लिखे हुए हैं ये सब अनुच्छेद की मैं बात कर रहा हूं। अब आपसे क्वेश्चन अभी आएगा कि बताइए कि राज्य विधानमंडल का वर्णन जो है संविधान के कितना अनुच्छेद में है, तो सिंपल तरीके से उसको आपको याद कर लेना होगा, यानी एक सौ अड़सठ, एक सौ उनहत्तर और 170। अब तो यहां पर आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब हम दोनों में डिफरेंसेज आपको बता रहे हैं कि ध्यान रखेंगे कि ये जो आपका सेंट्रल जिसको पार्लियामेंट आप बोलते हैं, पार्लियामेंट बोलते हैं ना, तो पार्लियामेंट कहने का मतलब कि पार्लियामेंट के आपको तीन अंग होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। क्लियर है यहां तक आपको समझ। उसी तरीका से अगर चले जाएंगे, विधानमंडल के तीन अंग हो जाते हैं, वो विधान परिषद है, विधानसभा है और राज्यपाल है। क्या है? राज्यपाल। देखिए दोनों में क्या डिफरेंसेज हैं, यहां भी हम लिख देते हैं राष्ट्रपति। ये बहुत हम लोग सवाल जो है ग्रुप डी वगैरह छोटे-छोटे क्वेश्चन में जो है अभी भी आता है कि किसी एग्जाम में कि बताइए कि संसद के कितने अंग होते हैं, तो संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। ठीक है, ये बिल्कुल आपको समझ में आता होगा और आपको समझ में इसलिए आता होगा क्योंकि आप स्पष्ट रूप से आपको याद होगा। दूसरा चीज इसका देखिए अध्यक्ष होता है ना, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष भी होता है। तो एक विधानसभा का, विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का वर्णन जो है संविधान के अनुच्छेद लिख लीजिएगा, अनुच्छेद आपको एक सौ बिरासी में है, यानी कि लोक राज्यसभा की सॉरी विधानसभा का अध्यक्ष और होता है उपाध्यक्ष। नोट कर लीजिएगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पॉइंट बता रहे हैं। उसी तरीका से आप इधर चले जाएंगे, लोकसभा में चले जाएंगे दोस्तों, तो लोकसभा में 93 का आपका नाम सुने होंगे अनुच्छेद, अनुच्छेद आपका कितना है 93। 93 में प्रावधान किया गया है कि लोकसभा का एक अध्यक्ष भी होगा, है ना, और एक क्या होगा, उपाध्यक्ष भी होगा, है ना। अभी जैसे लोकसभा के अध्यक्ष की अगर बात करते हैं तो लोकसभा के अध्यक्ष अभी कौन है, ओम बिरला साहब हैं। कौन है? ओम बिरला, ठीक है। और उपाध्यक्ष मतलब उपाध्यक्ष का अभी दर्जा आपको नहीं दिया गया है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ और भी बनता है कि बताइए कि भारत में विपक्ष को पहली बार जो है लोकसभा में कब दर्जा दिया गया था, विपक्ष का दर्जा कब दिया गया था? तो सही उसका आंसर याद किए 1969 में मान्यता दिया गया। राम सुभग सिंह का नाम सुने होंगे, नोट कर लीजिएगा, बहुत अच्छी पॉइंट बता रहे हैं। 1969 में पहली बार विपक्ष, विपक्ष का दर्जा दिया गया था, जिनका नाम था राम सुभग सिंह। यहां तक समझ में आ गया बाबू? बोलिए। यहां तक आपको क्लियर एकदम समझ में आना चाहिए, क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो है आपको जल्दी मिलेगा नहीं, ये बहुत जो है वीवीआई क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन आपको पूछता है और बहुत अच्छी अच्छी लेवल से पूछता है। अब देखिए ध्यान दीजिए, यहां पर आपका चार सौ तैंतालीस, सॉरी पांच सौ तैंतालीस प्लस दो, सॉरी यहां नोट कर लीजिएगा, 543 प्लस दो यानी कि कितना है 545। कुल सीटों की संख्या जो है आपका लोकसभा में कितना है 545 है, जबकि राज्यसभा में जाएंगे तो 238 और प्लस कितना होता है 12, यानी कि 200 कितना हो गया 50। हम अलग-अलग क्यों लिखे हैं? हम अलग-अलग इसलिए लिखे हैं कि आपको समझ में आ जाएगा कि राष्ट्रपति द्वारा जाकर के 12 सदस्यों को जाकर के मनोनीत किया जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर संविधान के अनुच्छेद कितना में जो है राष्ट्रपति जो है राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत करते हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दूसरी बात यह है कि जो भी इसमें मान लीजिए खेल से होंगे, साहित्य से होंगे, विज्ञान से होंगे, कला से होंगे, या एनीबॉडी लेफ्ट जो पॉपुलैरिटी फिल्म से भी होंगे, फिल्म जगत से, कला मतलब उसी में आ जाएगा, या इंस्ट्रूमेंट से होंगे, तो उसमें ऐसे ऐसे लोगों को राष्ट्रपति के पास पावर है कि वो 12 सदस्यों को जाकर के राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है। लेकिन संविधान के कितना अनुच्छेद में 12 सदस्यों को, तो नोट कर लीजिएगा, आर्टिकल आपका जो है 80 का क है, कितना है 80 का क। बहुत सुंदर। यहां भी देखिए आपको एंग्लो इंडियन दिए हुए हैं, जैसे आपको देखे होंगे, हालांकि अभी उस पर विचार विमर्श जो है लोकसभा में चल रहा है। एंग्लो इंडियन राष्ट्रपति द्वारा जो है 2 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, वो संविधान के कितना अनुच्छेद में है जो राष्ट्रपति 2, तो उसको भी नोट कर लीजिएगा। आर्टिकल जो है, आर्टिकल है ना, आर्टिकल आपका 331 है। ये इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको बता रहे हैं जो आपको कभी भी जल्दी आपको मिलेगा नहीं। दूसरा बात है दोस्तों कि जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सबसे पहले ध्यान रखेंगे कि ये जो है आपका लोकसभा है, ये आपका राज्यसभा है। लोकसभा बनने के लिए कम से कम उम्र जो होना चाहिए वो आपको 25 वर्ष होना जरूरी है, है ना। ये जो है अस्थायी सदन है, क्या है, अस्थायी है, कभी भी सरकार गिर जाएगा, जैसे अभी देखेंगे बिहार में सरकार आपका गिर गया, ठीक है ना, तो फिर अपना डफला डफली लेकर के प्रचार करेंगे, बैंगन छाप पर मुहर लगाइए, भंगटा छाप पर मुहर लगाइए, ठीक है। इसका निर्वाचन जो होता है प्रत्यक्ष रूप से होता है। कहने का मतलब ये कि इसमें हम क्या, जनता क्या करती है कि डायरेक्ट रूप से जाकर के उसको वोटिंग करती है, ठीक है ना, डायरेक्ट रूप से वोट करेगी, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं, जो लोकसभा को निम्न सदन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, निम्न सदन। और इसका कार्यकाल कितना वर्ष का होता है? तो पांच वर्ष का होता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, जो चीज यहां बता रहे हैं वही चीज आपका जाकर के विधानसभा में लागू होगा। आपको एमएलए बनना है, विधायक बनना है, आपको उम्र कम से कम आपको 25 वर्ष होना जरूरी है, ठीक है ना। यह जो है अस्थायी सदन है, अभी सरकार गिर गया, आपको पता होना चाहिए। विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे हमारे? विजय कुमार सिन्हा, नोट कर लीजिएगा, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नोट कर लीजिएगा, विजय कुमार सिन्हा, है ना। विजय कुमार सिन्हा जो है जाकर के अध्यक्ष थे और अंतिम बैठक जो गठन जो होगा वहां तक ये जाकर के बने रहेंगे। और जो भी हमारे उपाध्यक्ष, सॉरी, विधान परिषद के अध्यक्ष कौन है? अवधेश नारायण सिंह। अभी थोड़ा सा इसमें आपको बताना जरूरी है, लेकिन पहले एक को क्लियर कर लेते हैं तब आपको जाकर के यहाँ पर और भी समझ में आएगा, ठीक है। तो ये जाकर के जो चीज यहाँ दिखाए हैं ये चीज यहीं पर जाकर के विधानसभा में भी लागू होगा, ठीक है। अब इसका जस्ट अपोजिट यहां पर ध्यान रखिएगा, तो जाकर के राज्यसभा में, राज्यसभा में कितना वर्ष होना, उम्र होना जरूरी है? तो 30 वर्ष होना जरूरी है, है ना। यही चीज वहां विधान परिषद में भी होगा। ये अस्थायी है तो क्या है? ये अस्थायी है। अब ध्यान रखिएगा कि राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, इसका जाकर के दो तिहाई सदस्य जो है प्रत्येक दो वर्ष के बाद जाकर के सेवानिवृत्त हो जाते हैं, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। लोकसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, एक और क्वेश्चन आपको यहाँ पर आ गया, ठीक है। लोकसभा में एक क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, बहुत सुंदर क्वेश्चन बता रहे हैं। लोकसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों अगर अनुपस्थित रहे, ये देख रहे हैं ना, अध्यक्ष भी अनुपस्थित रहे और उपाध्यक्ष भी अनुपस्थित, उस स्थिति में राष्ट्रपति के पास कौन सा अनुच्छेद के तहत जाकर के माने सदस्य को जाकर के उसमें जाकर के मनोनीत करते हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आर्टिकल आपका होगा 118 का 4, कितना होगा? 118 का 4। जो भी आपको बता रहे हैं ना, ये बहुत सुंदर तरीके से और बहुत अच्छी अच्छी क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। दो चार ये सब जानते भी होंगे आप लोग, हो सकता है कि जानते होंगे, लेकिन ये बहुत लोग नहीं जानते होंगे, हम रिपीट कर देंगे। जो क्वेश्चन यहाँ से बहुत कम पूछता है, यहाँ आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। तो ये, ये इसका निर्वाचन क्या होता है? अप्रत्यक्ष होता है, मतलब इसमें वोटिंग हम लोग नहीं देते हैं, ध्यान रखिए, यानी कि जनता वोटिंग नहीं करती है राज्यसभा सदस्यों के लिए। इस, ये निम्न सदन है तो ये क्या है? उच्च सदन है। क्या है? उच्च सदन, ध्यान रखिएगा। इसका जो है 5 वर्ष होता है कार्यकाल, तो इसका होता है 6 वर्ष होता है, देख रहे हैं ना। यही चीज सेम लागू होगा वहां पर जाकर के विधान परिषद में भी, ध्यान रखेंगे। तो दो तीन क्वेश्चन आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट मिला है, जैसे एक बार हम रिपीट कर देते हैं। 543 प्लस 2 जो बताए हैं, तो 2 मतलब एंग्लो इंडियन, तो राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत किया जाता था या जाता है, तो कितना आर्टिकल में दिया गया है? 331। ये 12 सदस्यों को राज्यसभा में जाके अभी देखेंगे, हाल ही में, हाल ही में जो है आप पीटी उषा का नाम सुने होंगे, ठीक है ना, उड़न परी उनका मैंने उपनाम है। तो चूंकि उन्नीस सौ चौरासी में जाकर के जो है कि 400 मीटर के बाधा दौड़ में जो है कांस्य पदक जीतने से चूक गए थे, ओलंपिक गेम की हम बात कर रहे हैं, वो भी क्वेश्चन पूछता है। तो अभी हाल ही में जाकर के उनको जो मनोनीत किया गया है राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। तो कितना आर्टिकल में किया गया है, तो 80 का क, 80 का क में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ये अभी अभी क्या बताया है कि 1969 में, चूंकि उन्नीस सौ उनहत्तर आपको याद होगा, क्योंकि अठारह सौ उनहत्तर में जाकर के 2 अक्टूबर 1869 में जाकर के गांधी जी का जन्म हुआ था। आफ्टर 100 ईयर्स, है ना, ये जाकर के पहली बार जाकर के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, देखिए उपाध्यक्ष जो बनता है ना, ये क्या होता है कि जो विपरीत पार्टी है, जो विपक्ष मतलब अपोजिट पार्टी के जाकर के उपाध्यक्ष बनाया जाता है। लेकिन अभी जो है जो स्थिति है कि वन बाई टेन भी जाकर के, जैसे कांग्रेस के पास कुल सीटों के आपका दस परसेंट भी सीट आपके पास नहीं है, इसलिए उपाध्यक्ष का दर्जा आपको नहीं दिया गया है। लेकिन क्वेश्चन पूछता है कि भारत में पहली बार विपक्ष का दर्जा कब दिया गया था और पहली बार विपक्ष के नेता कौन थे, तो Ram Subhag Singh, that is very important, ठीक है। अगला जो पॉइंट जो आपको बताया है एक सौ चौरासी के चार क्या बताए हैं, एक सौ चौरासी के चार बताए हैं कि अगर लोकसभा का अध्यक्ष जैसे ओम बिरला साहब हैं, उपाध्यक्ष तो अभी है नहीं, दोनों अगर अनुपस्थित रहते हैं, उस स्थिति में राष्ट्रपति के पास पावर है कि वो जाकर के किसी भी सदस्य को, लोकसभा के मेंबर को जाकर के नॉमिनेट कर सकते हैं सदन को चलाने के लिए। तो बहुत अच्छी अच्छी क्वेश्चन है, और भी आप लिखिए, जैसे बहुत सारे Articles हैं है ना। अब लोकसभा का भी ध्यान रखिएगा, लोकसभा के प्रथम प्रथम जो हमारे जो अध्यक्ष थे उनका नाम था जीवी मावलंकर, और लोकसभा के जो प्रथम हमारे उपाध्यक्ष थे जिसका नाम है अनंत शयनम अयंगर। क्या नाम है? अनंत शयनम अयंगर। जो पहली बार जो बैठक हुआ था लोकसभा का, उसको भी नोट कर लीजिएगा, सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को जाकर के पहली बार लोकसभा का गठन किया गया था। क्योंकि पहली बार जो आम चुनाव जो हुए थे हमारे, वो जाकर के उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था, ठीक है। तो पहली बार जाकर के जाकर के गठन जो किया गया था लोकसभा का, तो नोट कर लीजिएगा सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। और लोकसभा की जो प्रथम जो बैठक हुई थी वो जाकर के आपको तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था, ठीक है। तो जीवी मावलंकर जो अध्यक्ष जो बने उनको लोकसभा का पितामह भी कहा जाता है, नोट कर लीजिएगा, बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स आपको बता रहे हैं। यही अगर राज्यसभा के गठन की अगर बात करेंगे तो तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को जाकर के पहली बार बैठक हुआ था, पहली बार, ठीक है, सॉरी अब गठन हुआ था राज्यसभा, क्योंकि राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, उसका विघटन नहीं होता है। तो पहली बार तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को और तेरह मई उन्नीस सौ बावन को पहली बार जाकर के बैठक हुआ था। पहले गठन होगा तब जाकर के आपको बैठक होगा। तो निश्चित तौर पर जैसे राष्ट्रपति के पास बहुत सारे पावर हैं, जैसे राष्ट्रपति के बाद देखते होंगे अनुच्छेद आर्टिकल आपका इकसठ है जो महाभियोग की प्रक्रिया है, जो सब लोग जानते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग अगर लाना हो तो संसद के किसी भी सदन में हम ला सकते हैं, बशर्ते कि उसका दो तिहाई बहुमत होना जरूरी है। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग है। धन विधेयक, धन विधेयक कोई विधेयक धन विधेयक है नहीं, इसका निर्णय जो लेता है लोकसभा अध्यक्ष लेता है, और धन विधेयक का प्रावधान जो है आर्टिकल कितना में, 110 में है। ठीक है, वित्त विधेयक भी होता है तो आर्टिकल कितना में है, 112 में है। ठीक है, संयुक्त अधिवेशन, संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है, तो राष्ट्रपति बुलाता है, और संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है, तो लोकसभा का अध्यक्ष। ठीक है ना, तो एकदम ध्यान रखिएगा, ये भी बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन पूछता है कि अगर संयुक्त अधिवेशन अगर बुलाया गया, उस स्थिति में अगर अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों अनुपस्थित है तो उसकी अध्यक्षता कौन करेगा संयुक्त अधिवेशन का, तो जो भी राज्यसभा का जो उपसभापति होगा, है ना, हरिशंकर नारायण अभी हमारे जदयू के जो नेता हैं वही, तो वही जाकर के वहां पर अध्यक्षता करेंगे, क्योंकि राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है, तो आपका जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होंगे, जगदीप धनखड़ अब उपराष्ट्रपति बन गए हैं। एम वेंकैया नायडू का कार्यकाल खत्म हो गया है, कल 11 अगस्त था, और वो जाकर के राष्ट्रपति जो आर्टिकल आपको याद होगा चौंसठ, कितना है, आर्टिकल चौंसठ में प्रावधान किया गया है कि जो भी हमारे भारत के उपराष्ट्रपति होंगे वो जाकर के राज्यसभा की क्या करेंगे, अध्यक्षता करेंगे। आर्टिकल चौंसठ में दिया गया है। ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा। राष्ट्रपति कौन है, तो जाकर के आपको मुर्मू जी बनी है, द्रौपदी मुर्मू अभी जाकर के शपथ ग्रहण ली है, 25 जुलाई को ली है, तो नोट कर लीजिएगा ये सब। इसके पहले जो राष्ट्रपति जो थे हमारे कौन थे, रामनाथ कोविंद साहब थे, पूर्व राष्ट्रपति हो गए। तो इस सब के बारे में ध्यान है। तो संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाएगा, राष्ट्रपति, और संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करेगा, लोकसभा अध्यक्ष। ठीक है, और सदन का विघटन अगर करना है या सत्रावसान करना है लोकसभा का, तो उसमें जाकर आर्टिकल आपका पचासी है। क्या है, पचासी है। राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने का भी पावर है आर्टिकल 123 में, स्पष्ट रूप से नमक। राष्ट्रपति के पास क्षमादान भी का ही पावर है आर्टिकल 72 में, यानी कि बहत्तर में। और राष्ट्रपति का किसी भी तरह का अगर सुप्रीम कोर्ट से अगर परामर्श लेना होगा तो आर्टिकल आपका कितना में है, 143 में है। तो इस तरह से बहुत सारे जो है राष्ट्रपति का भी विशेष अभिभाषण भी होता है, वो भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है, तो आर्टिकल कितना में है, सतासी में है। 444 गो आपके आर्टिकल हैं, 444 गो आर्टिकल। लेकिन हम बच्चों को यही बोलते हैं कि सिर्फ आप 50 आर्टिकल केवल याद कीजिए, केवल 44 आर्टिकल याद कर लीजिए, उतने में आपका कल्याण हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे नहीं समझते हैं। तो यहाँ पर समझ में आ रहा होगा तिरानवे से लेकर सब जितने भी सारे बात बताए हैं, तो लोकसभा का अध्यक्ष है कि उपाध्यक्ष जो होगा आर्टिकल कितना में है, तिरानवे में है। वही चौरानवे में जाएंगे तो लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्ति भी है। तो बहुत सारी बातें हैं जो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। अनुच्छेद 178, जैसे आप यहाँ पर तिरानवे देख रहे हैं, यहाँ अनुच्छेद जो है आर्टिकल एक सौ, एक सौ अठहत्तर है, है ना, 178, कलर चेंज कर दिया जाए, आर्टिकल जो है 178 में, तो जो विधानसभा के अध्यक्ष है ना, विधानसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं ना बाबू, तो ये जाकर के आपको आर्टिकल 178 में जाकर के जो भी विधानसभा के अध्यक्ष होंगे और उपाध्यक्ष होंगे, सबसे पहली चीज एक ध्यान रखेंगे कि विजय कुमार सिन्हा जो है विधानसभा के अध्यक्ष थे, हालांकि गवर्नमेंट गिर गया चूंकि बीजेपी के थे, और इधर सभापति हमारे कौन थे, अवधेश नारायण सिंह थे, ठीक है ना, यहाँ पर लिख चुके हैं आपको, ठीक है। तो निश्चित तौर पर इस तरह से अगर याद कीजिएगा तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो है कभी आप भुलाइएगा नहीं। जैसे हमारे देखते होंगे बिहार विधानसभा, बिहार विधानसभा में कुल सीटों की संख्या आपका 243 है, 243 और प्लस एक जो है आपको राज्यपाल के द्वारा, ठीक है, एक जो है आपको राज्यपाल के द्वारा जाकर के आपको नॉमिनेट किया जाता है। जबकि विधान परिषद में चले जाएंगे तो कुल सीटों की संख्या आपका कितना है, तो आपको 75 सीट है। कितना सीट है? टोटल 75 सीट। लोकसभा में अगर जाएंगे तो लोकसभा की कुल संख्या कितना है, 40। राज्यसभा में जाएंगे तो कुल सीटों की संख्या बिहार में कितना है, तो 16, ठीक है। तो विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा और राज्यसभा, ये टोटल आपको याद करना होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आर्टिकल 171 कहता है कि राज्य की विधान परिषद में राज्य विधानसभा का जो है कुल संख्या का, यानी कि 243 का, ठीक है ना, एक बटा तीन पार्ट जा करके अधिक से अधिक एक बटा तीन पार्ट ही होगा और कम से कम 40 जो है जाकर के सदस्यों की संख्या विधान परिषद में हो सकती है। अभी 6 राज्यों में है, 6 राज्यों में जाकर के विधान परिषद की व्यवस्था किया गया। जैसे आपको याद होगा बिहार, बिहार हो गया, महाराष्ट्र हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया और एक आपका कर्नाटका है। पहले 7 स्टेट में था, 7 स्टेट मतलब जम्मू एंड कश्मीर का नाम सुने होंगे, तो जम्मू एंड कश्मीर जो है टेरेस्ट्रियल स्टेट बन गया है 2019 में, तो उसमें जा करके आपको विधान परिषद की व्यवस्था क्या कर दिया, खत्म कर दिया गया है, ठीक है। तो एक आर्टिकल आपको कहा गया है कि परिषद की अगर स्थापना करना है, ठीक है ना, सबसे बड़ी चीज़ यह है कि जिस तरह से आपका सेंट्रल में जो है कि द्विसदनीय व्यवस्था होती है, उसी तरह जो है कि जाकर के आपका द्विसदनीय व्यवस्था किया गया है, जिस, है ना, ठीक है ना। संविधान का अनुच्छेद आपका 169 में कहा गया है कि राज्यों में एक जाकर के विधान परिषद भी होगी, देखिए सभी राज्यों में नहीं है। जैसे आप देखे होंगे कि पहले जो आपका वेस्ट बंगाल में था तो 1969 में, ध्यान रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 1969 में जाकर के पश्चिम बंगाल में जाकर के आपको विधान परिषद को खत्म कर दिया गया था। लेकिन अभी हाल ही में जो चुनाव जो हुआ है आपको वेस्ट बंगाल में, वहां के मुख्यमंत्री हैं कौन, ममता बनर्जी। तो ममता बनर्जी जाकर के फिर रिक्वेस्ट की है कि नहीं, हमारे यहाँ जो है विधान परिषद भी होना चाहिए, क्योंकि ये दो जगह से चुनाव लड़ी थी विधानसभा का और दोनों जगह से उसको क्या हुआ था, हार हो गया था, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। तो इसमें राष्ट्रपति द्वारा आपको प्रोटेम स्पीकर जो नियुक्ति किया जाता है वो भी नोट कर लीजिएगा आर्टिकल, तो नोट कर लीजिएगा यहाँ पर प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, वही शपथ भी दिलाता है। तो आर्टिकल कितना में है? तो 99 में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और यही अगर चले जाएंगे राज्यपाल द्वारा, तो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति जो किया जाता है, प्रोटेम स्पीकर, तो आपका हो जाएगा 180। कितना हो जाएगा? आर्टिकल 180। देखिएगा दोनों में बात समझ, जो भी एमएलए जो है चुन करके जाते हैं, जो नए लोग चुनाव जो लड़ते हैं और एमएलए विधायक जो बनते हैं, ये प्रोटेम स्पीकर का ही काम है जाकर उसका शपथ ग्रहण दिलवाना। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन अगर आप जानिएगा तो निश्चित तौर पर आपके किसी भी तरह का समझ में माने आएगा। एक तिहाई सदस्य, ऐसे भी यहाँ भी जाकर के एक तिहाई सदस्य का नाम सुने होंगे, जो हर दो वर्ष के बाद क्या होते हैं, सेवानिवृत्त कर जाते हैं। राज्यसभा में भी एक तिहाई है ना, राज्यसभा में भी बताए हैं आपको एक तिहाई है ना, दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त, चूंकि एक अस्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता है। उस तरह से यहाँ भी एक तिहाई सदस्य जो हैं, एक तिहाई सदस्य जो हैं दो वर्ष के बाद क्या हो जाएंगे, सेवानिवृत्त कर जाते हैं। शायद हो सकता है पहले अगर दो तिहाई शायद बोला गया होगा तो उसको माफ करेंगे, वो गलत बोला गया होगा, ठीक है। तो निश्चित तौर पर इसको आप ध्यान रखिएगा। एक एक क्वेश्चन जो यहाँ डिफरेंसेज बताए, इसका कार्यकाल जो होता है पाँच वर्ष का होता है, इसका छः वर्ष का होता है, इसका निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से जनता करती है, इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है, जैसे कि अभी बताएं आपको। इसका ये जो है अस्थायी सदन है, माने कभी भी विघटित हो सकता है। अभी हाल ही में देखे होंगे विधानसभा का विघटन हो गया, ठीक है, नया सरकार बन गया महागठबंधन के साथ, पुनः जाकर के आठवीं बार जो है मैं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो है जाकर के शपथ ग्रहण लिए हैं, ठीक है ना। और इसका एज जो होता है पच्चीस वर्ष होता है विधायक बनने के लिए, जबकि इसका कितना होता है, तीस वर्ष होता है। तो दोनों में यही सब डिफरेंसेज है, थोड़ा थोड़ा इसको आपको ध्यान रखना। अब एक इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट बता रहे हैं, जैसे आप लोग दोस्तों जानते होंगे कि सात फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को, सात फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को जब मेरा बिहार और उड़ीसा दोनों जब एक था तो बिहार विधान परिषद का गठन किया गया था, ठीक है। उसमें जाकर के वाल्टर मोर्डे प्रथम जाकर के सभापति बने थे। वाल्टर, नोट कर लीजिएगा, ये जो है आपका इतिहास हो गया। वाल्टर मोर्डे जाकर के उन्नीस सौ इक्कीस में पहली बार जब बिहार और उड़ीसा जब कंबाइंड था तो पहली बार जाके सभापतित्व किए थे, ठीक है। अठारह मार्च उन्नीस सौ छत्तीस को, यानी कि जब जाकर के हमसे उड़ीसा जब अलग हो गया तो बिहार के लिए एक अलग जाकर के विधान परिषद का व्यवस्था किया गया, ठीक है ना। उसमें जाकर के राजीव रंजन प्रसाद का नाम सुनेंगे तो राजीव रंजन जाकर के तेईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर के छः सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस तक जाकर के सभापति थे। दूसरी पॉइंट एक और ध्यान रखेंगे, और अड़तालीस ले बावन, चूंकि आम चुनाव जो हुआ था आपको स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद, ठीक है ना, तो अड़तालीस ले बावन का नाम श्यामा प्रसाद सिंह का नाम सुनोगे, वो जाकर के हमारे बिहार विधान परिषद के सभापति थे। तो यहाँ भी सभापति अवधेश नारायण सिंह हैं, यहाँ भी अध्यक्ष कौन थे? विजय कुमार सिन्हा थे। अब जो आपका जो है जो नया सरकार का जो गठन होगा तो निश्चित तौर पर जो उसमें आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसमें चार तरह से जाकर के एक वन बाई ट्वेल्व सदस्य जो है जो स्नातक जो होते हैं उन स्नातक स्तरीय से भी चुने जाते हैं। एक बटा बारह सदस्य जो है जो निर्वाचन जो है तीन वर्ष के जाकर अध्ययन जो कर उसके द्वारा चुने जाते हैं। फिर नगर निकाय से भी जाकर के एक तिहाई सदस्य चुने जाते हैं और एक तिहाई सदस्य जो है जाकर के विधानसभा की कुल सीटों की संख्या के बराबर होता है, ठीक है। तो ये सब आपको ध्यान रखना होगा। अभी अब कितने स्टेट में आपका विधान परिषद की व्यवस्था है? छह स्टेट में, जैसा कि आपको नाम बताए हैं। उड़ीसा, उड़ीसा और असम, ये ध्यान रखेंगे, उड़ीसा और असम जो है जाकर के पार्लियामेंट के द्वारा स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि आप विधान चूंकि पारित हो गया, जब विधानसभा में जैसे ही पारित होगा तो राष्ट्रपति के अथी सॉरी राज्यपाल क्या करेंगे कि आपको मंजूरी की आव-, मंजूरी की आवश्यकता जैसे ही मिलता है तो पार्लियामेंट चला जाता है। तो पार्लियामेंट जाएगा तो लोकसभा में और राज्यसभा में दोनों जगह पारित होगा और राष्ट्रपति का अंतिम जो सिग्नेचर होगा तो वहाँ से जा कर के विधान परिषद जाके अब नया गठित होगा तो छः के बदला अब कितना हो जाएगा? आठ, यानी कि उड़ीसा और असम दो जुड़ जाएगा और आठ नौवां अभी बना नहीं है, बनेगा। और नौवां हमारा कौन है? तो पश्चिम बंगाल, ये जाकर के आपको लंबित है। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों। इस तरह से अगर इन्फॉर्मेशन आपको और भी आप मान लीजिए सपोर्ट डेट कि 243 गो आपका है, तो कभी कभी पूछता है कि बिहार में एससी का अनुसूचित जाति के कुल सीटों की संख्या क्या है, तो नोट कर लीजिएगा आपका 38 है, 38। और एसटी की संख्या जो है यहाँ पर दो एसटी हैं, माने विधानसभा की जो व्यवस्था किया है उसमें दो, ठीक है ना, तो 38 गो एससी और दो हो गए एसटी। तो इस तरह से क्वेश्चन अगर पूछेगा तो निश्चित हो जाएगा। विधान परिषद में कुल सीटों की संख्या आपको बताई दिए। तो जैसे ही आप बाइफर्केट करिएगा, यहाँ पार्लियामेंट यहाँ विधानमंडल, तो दोनों में सेम सेम है ना, मतलब सेम मतलब कुछ कुछ सेम है, तो दोनों का डिफरेंसेस करके पढ़ेंगे एक साथ जब पढ़िएगा तो निश्चित तौर पर आपको सब कुछ याद हो जाएगा, कोई भी आपको छूटेगा नहीं। जैसे आपको बताया ना अभी कि आर्टिकल 178 में जाकर के विधानसभा और विधान देखिए लिखे ना अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, उसी तरीका से आप पूछ सकते थे। जैसे यहाँ पर उपराष्ट्रपति अनुच्छेद 64 में जाकर के जो भी हमारे भारत के उपराष्ट्रपति होंगे वो राज्यसभा के अध्यक्षता करेंगे। उसी तरीका से एक सौ बिरासी जो है आपको लिखवाया है ना, उसी तरीका से नहीं लिखवाया है, उसी तरीका से जाकर के एक सौ बिरासी जो होगा शायद कहीं लिखवाए, यहाँ लिखवाए हैं, देखिए याद आ गया। यहाँ पर आर्टिकल जो है एक सौ बिरासी जो होगा, एक सौ बिरासी के तहत जो है जाकर के आपको यानी कि विधान परिषद में एक सभापति होंगे और एक उपसभापति होंगे। तो दोनों बाइफर्केट करके जब पढ़िएगा तो आपको बहुत कुछ याद हो जाएगा, और नहीं तो नहीं समझ में आएगा। कुछ आपको नए चीज़ें आपको मिली होंगी, लेकिन बहुत सारे बच्चे हमको कमेंट्स कर रहे थे, तो जो भी आप लोग अभी तक से इसको अगर नहीं नोट किए होंगे तो नोट भी कर लीजिएगा। बहुत अच्छी तरीका से आपको इसको डिस्कस किए हैं, ठीक है, अच्छी तरीका से। और जो भी इसमें कमियां जब रह गई, देखिए पढ़ाने के लिए अगर लोकसभा पढ़ाएंगे तो कम से कम चार दिन का लगेगा मेरा, राज्यसभा पढ़ाएंगे तो चार दिन का ही भी, राष्ट्रपति के बारे में बहुत अलग अलग, लेकिन जो बेसिक चीज़ें हैं, जो आपको क्वेश्चन जो पूछता है उसको एक बार आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, इसी तरीका से आपको यूट्यूब चैनल पे आते रहते हैं, ऑनलाइन क्लास से भी आप लोग जुड़िए, ऑनलाइन टेस्ट भी आप लोग जुड़िए। बीएसएससी का टेस्ट चल रहा है, बिहार एसआई का भी टेस्ट चल रहा है, bpsc अड़सठवीं का भी हम लोग जो है अपकमिंग किए हुए हैं। तो निश्चित तौर पर आपको बहुत सारे फायदे होंगे। और हम बार बार एक ही बात बोलते हैं कि मेरे कंटेंट ही मेरी पहचान है, सही बात है ना। तो कंटेंट पर आपको देखना होगा कि कंटेंट किसकी अच्छी है और किसकी अच्छी नहीं है। जो आपके लिए लगता है कि नहीं मेरे लिए भी यूजफुल है तो बिल्कुल। कल एक बच्चा हमको जो है दिल्ली से फ़ोन किया, और भारत के हम नंबर वन माने मानते हैं कि वो चैनल है और ऑनलाइन टेस्ट ऑनलाइन क्लास में नंबर वन है लोग, लेकिन वो लड़का बोला कि सर मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है। तो सही बात है दोस्तों, यहाँ पर मेरे चैनल पे क्या है कि आपको जो भी दिए जाएंगे टू दी पॉइंट, हिस्सा और कहानी से मतलब नहीं, एग्जामिनेशन बेस्ड क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। इसमें बहुत सारे नए आपको क्वेश्चन मिले होंगे जो आपको इत-, माने अब किताब में जल्दी नहीं मिलेगा। ये छोटे-छोटे किताब जो आप देखते होंगे ना उसमें बिल्कुल नहीं मिल पाएगा। तो आशा करते हैं कि जो भी आपको पसंद आया होगा तो बिल्कुल एक बार इसको क्या करेंगे, अपने दोस्तों के पास शेयर कर देंगे। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, इनकलाब जिंदाबाद।